तीन दिन पीलो, सो साल तक बुड़ापा, सरीर की कमजोरी, एनिंद्रा, ठकान, कमजोर आखें, कैल्सियम की कमी, हड्यों की कमजोरी, सुघर, कोलोस्टोल और दिल से जुड़ी बीमारियां आपको नहीं होंगी। नमस्कार दोस्तों, दोस्तों आज की इस वडियो में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे, जिसका परियोग करके आप अपने सरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज कर सकते हैं, और अपने सरीर को ताकतवर और फोलादी बना सकते हैं, अपने सर नुस्खे को लेने से आपके चेहरे पर गलो आ जाएगा, आपके चेहरे पर जुरिया नहीं बढ़ेगी और आप 75 साल की उमर में भी 25 साल जैसे दिखाई देंगे, दोस्तो इस नुस्खे को लेने से आपके पूरे सरीर की कमजोरी बिल्कुल जड़ से खतम हो जाएगी, दोस दोस्तो क्या आपको सुगर की बिमारी हैं और आप अपनी सुगर की बिमारी का इलाज करना चाहते हैं, इसको कंट्रोल करना चाहते हैं, और इस सुगर की बिमारी के कान आपके सरीर के अंदर जो कमजोरी आती है, आप उसका भी इलाज करना चाहते हैं, तो दोस्तो ये चाकतवर भी मनाएगा और आपके सुकर लेवल को भी कंट्रोल करेगा इसके साथ में जो डाइबटीज की बीमारी के कॉंप्लिकेशन होते हैं जैसे किड़नी पर आसर आना हार्ट पर आसर आना या बलड प्रैसर की बीमारी होना इन सब से भी आपको बचा कर रखेगा दोस् अज़ेखनें सरीर के इस बैड क्लोस्टोल का इलाज करना चाहते हैं तब भी दोस्तों इस नुस्खे का आपने सेवन करना चाहे क्योंकि इस नुस्खे को यदि आप continue लेंगे तो इससे continue लेने से आपका जो bad cholesterol है स्रेर में वो कम होना सुरू हो जाएगा और आपके स्रेर में अच्छे cholesterol की मात्र बढ़ेगी और दोस्तों यदि आपको cholesterol की कोई समस्या नहीं होगी तब आपको heart blockage भी नहीं आएगी और जब आपको heart blockage नहीं होगी तब आपको heart attack भी नहीं आएगा यदि ये तीनों चीजें correlate हैं एक दूसरे से यानि ये नुसका cholesterol का इलाज करेगा heart blockage का इलाज करेगा और heart attack का भी इलाज करेगा दोस्तों इतना चमतकारी है नुसका दोस्तों यदि आपको एनिंद्रा की बीमारी है और दोस्तों यह तो आप जानते ही है कि ये एनिंद्रा अकेली बीमारी नहीं है दोस्तों ये एनिंद्रा आपके स्रीर को बीमारियों का घर बनाती है आपके स्रीर में 100 से ज़्यादा बीमारियां आ जाती है इस एनिंद्रा की बीमारी के का तो दोस्तों ये नुस्खा आपकी इस एनिंद्रा की बीमारी का एक रामबान इलाज है दोस्तों जो काम दवाईयां नहीं करती वो काम ये नुस्खा कर देता है दोस्तो एनिंदरा का इलाज करने के लिए आपको दवाईयां कुंटिन्यू खानी पड़ती हैं हर रोज लेकिन ये नुस्खा यदि आप कुछ दिन लगातार लेंगे तो आपको तीसरे दिन से ही फरक दिख जाएगा आपकी जो गोलिया है वो छुट जाएंगी आपको एनिंदरा की समस्या का समाधान हो जाएगा और आप एनिंदरा के साथ उन सो विमारियों से भी बचाएंगे दोस्तो क्या आपकी आँखों पर चस्मा लगा हुआ है और आप अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं तब भी दोस्तो ये नुसका आपके लिए एक वरदान है और आपकी आँखों से हमेशा हमेशा के लिए चस्मे को हटाने का काम करता है आपकी आँखों की रोजनी को बढ़ा देता है दोस्तो ये नुस्का आपके सरीर की हड़ियों की कमजोरी का भी इलाज करेगा कैलसियम की कमी का इलाज करेगा क्योंकि ये कैलसियम फूर है जो आपके सरीर की हड़ियों को वजर के समान मसबूत बना देता है दोस्तो ऐसा है ये चमतकारी नुस्खा जो आपके सरीर को निरोगी बनाने का काम करेगा इसके साथ में आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती को भी बढ़ाएगा और दोस्तो यह बात तो आप जानते ही हैं कि यदि आपके इस रिट की रोगों से लड़ने की सकती हाई होगी तब आप बहुत त्रहें की बिमारी उन से बच जाएंगे अब जानते हैं कि इस नुस्खे को आपने बनाना कैसे हैं दोस्तो इस नुस्खे की जो सबसे पहली मुखे समगरी हैं वो है दोस्तो बादाम और दोस्तो बादाम के फाइदे हम जानते ही हैं क्योंकि बच्पन से ही हम बादाम के बारे में सुनते आ रहे हैं दोस्तों, बादाम पेड से लेकर दिल तक की हर बीमारी का इलाज है मोटापे को कम करता है, डाइबटीस को कंपोल करता है, हार्ट ब्लोकेस से बचाता है और आपके सरीर को टाकतवर बनाने का काम भिखरता है और कहा भी जाता है कि यदि आप हर रोज बादाम का सेवन करेंगे तब आपका असिल खुलादी बना रहेगा आपने बादाम का प्रिजो कैसे करना है आपने क्या करना है चार बादाम लेकर रात को सोते समय एक गिलास पानी में या एक कटोरी पानी में भीगरूकर रात को रख देनी इस नुस्खे को बनाने के लिए अब जो दूसरी समय सामगरी है वो है दोस्तों खस-कस और दोस्तों खस-कस के फाइदे हम सभी जानते ही इसका इस्तमाल कबच जैसी समस्य से लेकर कैंसर जैसी घातक बीमारियों के इलाज के लिए भी किया जाता है छोटे-छोटे बीजों वाला यह खादे बदार, कलोरी, प्रोटीन, फैट, फाइबर, कैलसियम, आइरन, पोटासियम, वैफोलेट जैसे पोसक ततों से भरा है इसका इस्तमाल आंतरिक स्वास्ते से लेकर तवचा और हमारे बालों के लिए भी किया जाता है दोस्तों, खस-खस का लेना है आपने सिर्फ एक चमच, इसका प्रियोग हम आपको आगे बताएंगे अगली जो समय सामगरी है, वो है दोस्तों, मखाने और दोस्तों, मखाने के बारे में भी हम सब जानते ही मखाने, डाइबटीज और दिल के रोग्यों के लिए तो एक वरदान की द्रह काम करते हैं और दोस्तों, आपके सरीर को ताकतवर बनाने का काम भी करते हैं और दोस्तों, आपने मखानों के खीर का टेस्ट तो किया ही होगा क्या गजब लगती है दोस्तों आप इसको खाएंगे तो भूल नहीं पाएंगे इसके टेस्ट को और दोस्तों ये सिर्फ ना आपके टेस्ट के लिए अच्छा है बलकि आपकी सिहत के लिए भी लाजवाब है अगली जोसमें सामगरी है वो है दोस्तों मिसरी मिसरी का परियोग हमने सवाद के लिए किया है और एक समगरी है दूद एक इलास अपने दूद लेना है और दोस्तो दूद हम बच्पन से पीते आ रहे हैं उसके फाइदे हम सब जानते हैं अब जानते हैं नुस्खे को बनाने की विदी दोस्तो आपने क्या करना है सबसे पहले आपने एक बरतन को आग पर रखना है और उसमें एक चमच घी डालना है सुद गाएं का घी लेना है और दोस्तो घी के फाइदे भी आप सब जानते ही हैं अब आपने क्या करना है उस घी में एक चमच खस-खस डालकर उसको अच्छी तरहें से भून लेना है जैसे कि हम भून रहें अब आपने उसमें डालना है एक गिलास दो ख जैसे कि यह हमने ढाल दिया अब आपने उसके अंदर वो चार जो बादाम अपने रात को भीगोई दे उनको अच्छी तरहें से चिलका इतार कर उनको कूट कर आपने इसमें डालना है जैसे कि हम इसमें बादाम कूट कर डाल रहे हैं अब आपने इसमें डालना है एक मुठी मकाने जैसे कि हमने एक मुठी मकाने इसमें डाल दी दोस्तो अब आप इसमें डालें मिसरी अपने सवाद के लिए यदि आपको सुगर की बिमारी है तब आपने मिसरी का प्रयोग नहीं करना है लेकिन यदि आपको सुगर की बिमारी नहीं है तब आप इसमें अपने सवाद के लिए मिसरी का प्रयोग कर सकते हैं जैसे कि यह हमने इसमें मिसरी डालती है अब आपने इस दूद को तीन उबा प्रितर आपने इसको पीना है और दोस्तों यदर आप ऐसा करेंगे तब आपका पूरा सरीर बिलकुल नेरोगी बंजाएगा आपके सरीर की हर तरह की बैमारी का इलाज हो जाएगा आपको हडंड़ियों की कमज़री नहीं होगी कैलसियम की कमी नहीं होगी एनिंद्रा की बीमारी का इलाज हो जाएगा दोस्तो कमजोर आँखों का इलाज हो जाएगा सुगर कोलोस्टोल पेट के रोगों का भी इलाज होगा पेट में गैस कबज और एसडिटी की समस्य से आप बज़े रहेंगे तो दोस्तो यह थी हमारी वडियो अगर आपको हमारी वडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का इकोन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिफिकेशन आती रहें धन्यवाद दोस्तो